साथियों नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी साथियों का आपके अपने YouTube चैनल में। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती अड़सठ सौ सीट मामले में सुनवाई समाप्त होने के बाद हम आपके बीच में अपडेट के लिए उपस्थित, थोड़ा डिले से उपस्थित हुए हैं, लेकिन अपडेट आपको करना है। तो चलिए फटाफट शेयर करिएगा वीडियो को और भी साथियों तक, सभी तक अपडेट पहुंच जाए। आप सभी को पता था कि आज आपका मामला तेरह एक सौ छप्पन दो हज़ार बीस, यह मामला जो है आज सुना जाना है। कल शाम तक लोगों में एक र्यूमर, एक अफवाह था कि हो सकता है जज साहब छुट्टी पर हों, बेंच ना बैठे, मामला ना सुना जाए, लेकिन ये सारी चीज़ें बस एक र्यूमर, एक अफवाह ही जैसी थी। इसमें किसी भी प्रकार का कोई और सच्चाई नहीं थी, कोई नोटिस वगैरह नहीं आया था, नहीं तो उस पर वीडियो बना करके आपको प्रॉपर जानकारी हमारे द्वारा अवेलेबल कराई गई होती। तो सुनवाई प्रारंभ हुई। सबसे पहले मेंशन केस थे कुछ, उसको सुना गया। मेंशन केस सुनने के बाद फिर से जो है अड़सठ सौ मामले को सुना गया। आपको बता दें कि अड़सठ सौ मामले में सबसे पहले अमरेंद्र नाथ जी माननीय अधिवक्ता महोदय द्वारा पक्ष रखना शुरू किया गया है और कंटिन्यू विस्तृत आज जो है मामले को सुना गया है। एक एक पॉइंट को, एक एक चीज़ों को, और सभी को आज मौका मिल रहा है कि सब अपनी बात रखें। तो सबसे पहली जो चीज़ हुई है वो लेकर के जो ओवरलैपिंग वाला मामला था जिसमें दोहरा आरक्षण की बात करी जा रही थी, उस पर काफ़ी बहस हुआ और उस पर कुछ ऑर्डर्स दे अलग अलग राज्यों को उसको दिखाए गए। अमृत नाथ जी ने अपना पक्ष रखा बेहतर तरीके से, उनको जो भी कुछ अपने पॉइंट्स आर्गूमेंट करने थे उन्होंने प्रॉपर किया। अब बात आती है और मामले पे, तो और मामले पे सबको जज साहब बारी दे रहे हैं और उन्होंने एक टिप्पणी भी कही है माननीय जो जज साहब थे सरकार की तरफ से कि उनको रहना है, वो कहीं जाएंगे नहीं, पूरा मामला जो है सुना है। और सबसे बड़ी संभावना यह है कि आज ये मामला फाइनल होने के कगार पे भी हो सकता है, आज ऑर्डर रिजर्व भी हो जाए, क्योंकि लंच हुआ है तो लंच के बाद फिर से मामले को टेकअप करेंगे जहां से उन्होंने छोड़ा है मामले को सुन करके, जज साहब वहीं से मामले को फिर से टेकअप करेंगे और दूसरे को मौका मिलेगा अपनी बात रखने के लिए, अपना आर्गूमेंट करने के लिए। तो विस्तृत सुनवाई चलेगी और शाम तक अगर सुनवाई चलती है, जब तक कोर्ट बंद नहीं होता, कंटिन्यू दो तीन घंटे चार घंटे कंटिन्यू जो भी है, अगर इसको सुन लेते हैं कंटिन्यू करके, तो ये समझ लीजिए आज ही मायना मामला लगभग सबके पक्ष सुन लिए जाएंगे और कोई ना कोई नतीजा जो है अंतिम निर्णय निकल करके आ जाएगा। तो ये एक बड़ी अपडेट है कि सबको आज मौका मिलेगा और सब लोग पूरी तरह से हर एक टीम के जो भी अधिवक्ता थे, सीनियर जूनियर, सब अवेलेबल है, सब अपनी बात रखने के लिए जो है तैयार है। तो हम मिलते हैं और भी विस्तृत पूरी तरह से कंप्लीट सुनवाई। ये तो लंच के पहले का अपडेट था, लंच के बाद के अपडेट जो भी होता है मैं आपके बीच में रखूँगा। तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।